Hello everyone, very good morning to all of you. आज की क्लास में हम मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ के भौगोलिक स्थिति पे चर्चा करने वाले हैं। आपका भारत के सापेक्ष छत्तीसगढ़ की स्थिति कैसी है, विश्व में छत्तीसगढ़ की स्थिति कैसी है, अक्षांशीय स्थिति कैसी है, देशांतरीय स्थिति कैसी है, छत्तीसगढ़ किस गोलार्ध में स्थित है, किस रेखा में स्थित है, इन सारी बातों पे अपन जो है आज की क्लास में चर्चा करेंगे। आज की क्लास जो है वो मुख्य रूप से उन छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जो पहली बार छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं या छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का जो शुरुआती हिस्सा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है सभी छात्रों के लिए जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं। और ये वाला जो आपका क्लास रहेगा उससे खास करके छत्तीसगढ़ सिविल सर्विसेज की प्री की परीक्षा और व्यापम की परीक्षाओं में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। मेंस में तो इससे क्वेश्चन बनने की संभावना नहीं रहती, लेकिन जो बेसिक जानकारी है वो आप जो है किसी भी आंसर राइटिंग में वैल्यू एडिशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। जो पहली बार हमारे इस क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं उनको मैं सबसे पहले कहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा कोई भी व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप जो है ज़रूर हमारा व्हाट्सअप ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लें। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine six nine one one nine two three five nine. साथ ही यदि आपको क्लासेस के नोट्स चाहिए, पीडीएफ वगैरह चाहिए तो वो आपको उपलब्ध होंगे केवल और केवल टेलीग्राम चैनल पर। अगर आप टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं तो आपको व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि टेलीग्राम एक ही जो है अपने आप में सफिशिएंट है। आप उसमें नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं, क्लासेस के लिंक भी प्राप्त कर सकते हैं, करेंट अफेयर भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही टेस्ट सीरीज़ जो है वो पूरी तरीके से हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही लिए जाते हैं। आप हैं SK PATEL IAS ACADEMY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है बीके पटेल, भूपेंद्र कुमार पटेल। चलिए बिना देरी किए अपन शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो अपन देख लेते हैं कुछ बेसिक जानकारी के बारे में। अक्षांश रेखा क्या होती है, देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, अक्षांशीय स्थिति क्या होती है, देशांतरी स्थिति क्या होती है, इसके बारे में हम सबसे पहले अध्ययन करते हैं। हालांकि स्कूल स्तर पे सभी ने जो है आपका इसका कभी न कभी जो है अध्ययन किया हुआ है। ज़्यादा डिटेल में अपन नहीं जाएंगे क्योंकि हमारी जो क्लासेस है वो छत्तीसगढ़ की क्लासेस है, न कि विश्व भूगोल की, ना ही भारतीय भूगोल की। जब अपन विश्व भूगोल या भारतीय भूगोल पढ़ेंगे तो इन तथ्यों का और भी गहन अध्ययन करेंगे। फिलहाल केवल छत्तीसगढ़ से रिलेटेड चीज़ों को समझाने के लिए आपको इन बातों को समझना जो है वो आपका बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको थोड़ा अपने आप को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और आप मेन जो है वो स्क्रीन पे फोकस जो है वो आपका करेंगे। सबसे पहले बात करें अपन कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा आपका पृथ्वी, तो पृथ्वी में आपको इस प्रकार से वर्टिकल लाइंस भी दिखाई दे रहे हैं जिसको अपन ऊर्ध्वाधर रेखाएं भी कहते हैं, और इस प्रकार से क्षैतिज रेखाएं भी दिखाई दे रही हैं जिसको अपन हॉरिजॉन्टल लाइंस भी कहते हैं। और ये रेखाएं एक्चुअल में पृथ्वी पर स्थित नहीं है, ये पृथ्वी पर खींची गई काल्पनिक रेखाएं हैं। पृथ्वी में जो है आपका अलग अलग क्षेत्रों की, महाद्वीपों की, देशों की भौगोलिक स्थिति जानने के लिए, साथ ही साथ समय का निर्धारण करने के लिए अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाएं, दो रेखाएं जो है वो खींची जाती हैं। इनका मैं प्रारंभिक परिचय आप सभी को जो है वो दे देता हूँ। तो सबसे पहले तो मान लीजिए जैसे कि मैंने एक दो मैं एक पृथ्वी बना देता हूँ। मान लीजिए ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी में देखिए मैं दो जो है इमेज ड्रॉ कर दे रहा हूँ। पृथ्वी में आप देख पा रहे होंगे कि एक काल्पनिक रेखाएं जो है वो आपका इस प्रकार से पूर्व से पश्चिम दिशा में बोल सकते हैं आप खींची जाती हैं। ये जो रेखाएं हैं ये क्षैतिज रेखाएं हैं, ठीक है। इन रेखाओं को जो है क्षैतिज रेखाएं जो है वो कहा जाता है, ठीक है। अगर मैं हिंदी में इसको लिखूं तो ये रेखाएं कैसी रेखाएं हैं, तो क्षैतिज रेखाएं हैं, अक्ष पर खींची गई रेखाएं हैं। इनको आप जो है <clears throat> हॉरिजॉन्टल लाइंस भी कह सकते हैं, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है। और कुछ रेखाएं जो होती हैं वो ऊपर से नीचे जो है वो खींची जाती हैं, खड़ी लाइनें बोल सकते हैं आप इनको, या फिर आप इनको ऊर्ध्वाधर रेखाएं कह सकते हैं। इंग्लिश में आप इनको वर्टिकल लाइंस कह सकते हैं, ठीक है। अगर आप शुद्ध हिंदी में कहें तो ये कैसी रेखाएं हैं, तो ये हैं आपकी ऊर्ध्वाधर रेखाएं, या क्या कहा जाएगा इनको, वर्टिकल लाइंस, ठीक है। तो ये जो दो रेखाएं हैं दोनों का जो है आपका नामकरण किया गया है। जो अक्ष पर खींची गई रेखाएं होती हैं उनको क्या कहा जाता है, अक्षांश रेखाएं। अक्ष कहने का मतलब क्या होता है, ये मान लीजिए अक्ष है इस प्रकार से, तो अक्ष पे जो खींची गई रेखाएं होती हैं वो क्या कहलाती हैं, अक्षांश रेखाएं। और जो ऊर्ध्वाधर खींची गई रेखाएं हैं इन रेखाओं को क्या कहते हैं, देशांतर रेखाएं। कम क्लास में बहुत सारी बातें जो है वो बतानी रहती है, तो क्लास थोड़ा सा फास्ट रहेगा। अगर आपको थोड़ा जो है समझने में दिक्कत होता है तो आप वीडियो जो है वो पीछे करके बाद में देख पाएंगे। अभी लाइव सेशन में तो नहीं देख पाएंगे, लेकिन बाद में इसको आप ज़रूर देख पाएंगे, ठीक है। तो ये क्षैतिज रेखाएं होती हैं जिनको अक्षांश रेखाएं कहा जाता है, और ऊर्ध्वाधर रेखाओं को क्या कहा जाता है, आपका देशांतर रेखा के जो है नाम से जाना जाता है। अब बात करते हैं कि अक्षांश रेखाओं का और देशांतर रेखाओं का क्या काम है, हमने इनका निर्माण क्यों किया, ठीक है। केवल अध्ययन की सुविधा के लिए इनका निर्माण नहीं किया गया है। असल में अक्षांश रेखाओं के बारे में यदि जाना जाए तो अक्षांश रेखाओं के माध्यम से पृथ्वी पर जो है आपका भौगोलिक स्थिति का निर्धारण किया जाता है। भौगोलिक स्थिति कहने का मतलब कौन सा देश कहाँ पे है, कौन सा राज्य कहाँ पे है, कौन सा जिला कहाँ पे है। मुख्य रूप से किसी भी जगह का जो आपका स्थिति बताना रहता है उसके लिए किसका यूज़ करते हैं, अक्षांश रेखाओं को। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, अपन इसका डिटेल अध्ययन करते हैं भारतीय भूगोल में। देशांतर रेखाओं का जो आपका मेन काम है, देशांतर रेखाओं का निर्माण किया गया समय के निर्धारण के लिए। समय के निर्धारण के लिए देशांतर रेखाओं का निर्माण किया गया है या देशांतर रेखाएं जो है वो आपकी खींची गई हैं। अब बात करते हैं समय का निर्धारण कैसे, तो ये एक आपका वृहद कॉन्सेप्ट है कि जो है आपका पृथ्वी अगर हम देखें तो 360 डिग्री में घूमती है और हर डिग्री में चार मिनट का अंतर रहता है। तो टोटल जो है आपका देखें तो 24 घंटे जो होते हैं अलग-अलग देशों में अलग-अलग समय जो है आपका उसका निर्धारण करने के लिए देशांतर रेखा का जो है आपका निर्माण किया जाता है। जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा होती है जिसको आपका मानक समय रेखा कहते हैं, वो लंदन के ग्रीनविच नामक शहर से गुजरती है, जिसको ग्रीनविच रेखा के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सारी चीज़ों को अपन डिटेल में अध्ययन करेंगे भारतीय भूगोल में। अभी हम अपन आ जाते हैं छत्तीसगढ़ में। तो इस बेसिक कॉन्सेप्ट से आप समझ गए होंगे कि अक्षांश रेखा, ये जो आपकी लाइनें हैं, क्षैतिज लाइनें हैं, वो अक्षांश रेखा कहलाती हैं, और जो ऊर्ध्वाधर लाइन है ये क्या कहलाती हैं, देशांतर रेखाएं। अब अपन आगे बढ़ते हैं इसमें। अब देखिए अपने को समझना है छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति। सीधे हम पहुंच जाते हैं छत्तीसगढ़ के ऊपर। लेकिन छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति को समझने से पहले कुछ बातें आपको अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बारे में और याद रखनी है। क्या याद रखनी है कि कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है ये पहले आप समझ लीजिए, और उसी प्रकार कुल देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है ये समझ लीजिए। पहले अपन बात करते हैं अक्षांश रेखाओं की। तो ये दो इमेज आपको अपने सामने दिखाई दे रहे हैं। इसमें से अगर हम पहले इमेज की बात करते हैं तो जैसे कि ये देख ले सकते हैं, ये हमारा जो पहले नंबर का इमेज है, मैं इमेज नंबर वन कर देता हूँ इसको। इसको अपन थोड़ा जूम करके देख लेते हैं। तो इसमें आप ये मान के चलिए कि अक्षांश जो रेखा होती है उनकी जो कुल संख्या होती है वो होती है 180। टोटल 180 जो है वो अक्षांश रेखाएं होती हैं। इसमें से 90 जो अक्षांश रेखाएं हैं वो ऊपर की ओर उत्तरी गोलार्ध में, और 90 जो अक्षांश रेखाएं हैं वो नीचे की ओर दक्षिणी गोलार्ध में जो है वो स्थित रहती हैं। अब ये 90 कैसे होती हैं ऊपर नीचे वो भी मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा। तो टोटल 90 और 90 मिलाकर के टोटल कितनी अक्षांश रेखाएं होंगी, 180 अक्षांश रेखाएं। अगर हम देशांतर रेखाओं की बात करें तो देशांतर रेखाओं को जो है आपका उत्तरी दक्षिणी ना करके इनको पूर्वी देशांतर या आपका पश्चिमी देशांतर जो है वो कहा जाता है। तो पूर्व की तरफ 180 रेखाएं और पश्चिम की तरफ 180 देशांतर रेखाएं, तो देशांतर रेखाओं की जो कुल संख्या होती है वो कितनी होती है, 360। फिर से बोल दे रहा हूँ, अक्षांश रेखाओं की जो कुल संख्या होती है वो कितनी होती है, 180, और देशांतर रेखाओं की कुल संख्या कितनी होती है, 360।
अब बात करते हैं कि ये कैसे 180 अक्षांश रेखाएं हुई। तो पृथ्वी के जो बीचों बीच की अक्षांश रेखा होती है, पृथ्वी के मध्य में जो खींची गई रेखा है, इसको माना जाता है ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा, ठीक है। और आप सभी को इतना तो ज़रूर पता होगा कि ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा को ही भूमध्य रेखा या फिर इसी को विषुवत रेखा कहा जाता है। ये बीच की रेखा क्या कहलाती है? भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। और इस रेखा से ऊपर का जो आपका हिस्सा है पृथ्वी का, वो उत्तरी गोलार्ध कहलाता है, नॉर्थ हेमिस्फीयर के नाम से जाना जाता है। और नीचे का हिस्सा क्या कहलाता है? दक्षिणी गोलार्ध या फिर साउथ हेमिस्फीयर के नाम से जाना जाता है। ऊपर वाला क्या हो गया? उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाला क्या हो गया आपका? दक्षिणी गोलार्ध। तो ज़ीरो डिग्री से अगर हम आगे बढ़ते जाएं तो ज़ीरो डिग्री से एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री करते हुए यहाँ पे तीस लिखा हुआ है, फिर आपका साठ डिग्री आ गया, फिर उसके बाद अपन कहाँ बढ़ते हैं? नाइन्टी डिग्री। तो ऊपर जो है एक एक डिग्री पर एक एक अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं, तो नब्बे रेखाएं उसी प्रकार उत्तर की ओर हैं और उसी प्रकार नब्बे रेखाएं किधर हैं आपका? दक्षिण की ओर हैं। तो नीचे भी अक्षांश रेखाएं हैं और उत्तर भी जो है, उत्तर में भी अक्षांश रेखाएं हैं। दोनों को अलग करने के लिए उत्तरी गोलार्ध की अक्षांश रेखाओं को हम उत्तरी अक्षांश के नाम से जानते हैं और दक्षिणी गोलार्ध में जो अक्षांश रेखाएं हैं इनको क्या का, क्या कहा जाता है? दक्षिणी अक्षांश रेखाएं। अर्थात अगर हम यहाँ पे 30 डिग्री बोलें तो ये 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा कहलाएगी, जबकि जो नीचे वाली है वो क्या कहलाएगी? 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा। यहाँ पे ये 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा कहलाएगी, ऊपर वाली कहलाएगी 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। मैं एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, खास करके उन लोगों के लिए जो पहली बार इसको पढ़ रहे हैं। जिनको पता है उनको तो पता ही होगा, लेकिन फिर भी खास करके मेरा जो उद्देश्य रहता है वो उन छात्रों के लिए रहता है जो पहली बार अध्ययन करते हैं। अब अगर बात करें हम धीरे धीरे हम 30 से 35, 40, 60, अगर हम 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश पे पहुंच जाते हैं तो यही है हमारा नॉर्थ पोल, ये आपका उत्तरी ध्रुव। 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा ही क्या है आपका उत्तरी ध्रुव। उसी प्रकार से यदि हम इधर नीचे 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा पे पहुंच जाते हैं तो यही है हमारा साउथ पोल या फिर आपका दक्षिणी ध्रुव। मैं इसको आपको एक बार लिख के फिर से समझाऊंगा। तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि किस प्रकार से जो है आपका अक्षांश रेखाएं जो है वो व्यवस्थित हैं। एक दूसरे इमेज के माध्यम से इसको मैं आपको फिर से समझाने का प्रयास करता हूँ कि मान लीजिए ये इस प्रकार से पृथ्वी है, तो पृथ्वी में आपको बीचों बीच जो रेखा खींची गई है ये कहलाती है ज़ीरो डिग्री, ठीक है। ज़ीरो डिग्री कौन सी रेखा है? ये अपनी ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा है। ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा को ही विषुवत रेखा भी कहा जाता है, या इसी को भूमध्य रेखा के नाम से भी जाना जाता है। अब अगर हम बात करें तो इसमें आगे एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री ऐसा करते हुए टोटल अंतिम कहाँ तक जाता है, नब्बे डिग्री। ये क्या कहलाएगा, नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश। ऊपर की अक्षांश रेखाएं उत्तरी अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश वाला क्षेत्र ही क्या है, उत्तरी ध्रुव है। उसी प्रकार से अगर आप नीचे की ओर जाएंगे तो ये पहुंच जाएगा आपका नब्बे डिग्री तक नीचे। नब्बे डिग्री जो आपका दक्षिणी अक्षांश है, यही है आपका दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, तो ऊपर नब्बे और नीचे नब्बे, तो कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी हो जाती है, एक सौ अस्सी। ठीक है, अब अपन अध्ययन करते हैं इसी प्रकार से देशांतर रेखाओं का। तो देख लीजिए, ये हमने अभी देशांतर रेखाओं के बारे में थोड़ा सा अध्ययन किया था कि देशांतर रेखाएं जो हैं वो इस प्रकार से ऊपर से नीचे की ओर खींची जाती हैं। और मैंने अभी-अभी आपको कुछ देर पहले बताया था कि जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है, ये जीरो डिग्री देशांतर रेखा लंदन के ग्रीनविच शहर से गुजरती है, जिसको मानक समय रेखा कहते हैं, क्योंकि यहीं से जो है आपका मेन समय का जो है निर्धारण किया जाता है। अब इधर हम जब पूर्व की ओर जाते हैं तो इधर जो है वो एक सौ अस्सी रेखाएं खींची गई हैं, और पश्चिम की ओर अगर हम देखें तो यहाँ भी एक सौ अस्सी रेखाएं खींची गई हैं। तो टोटल देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी हो जाती है, एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी मिला करके तीन सौ साठ। अब इसको मैं आपको एक दूसरे इमेज के माध्यम से समझाता हूँ कि मान लीजिए फिर से हम ये मान लीजिए आपका पृथ्वी है, तो पृथ्वी में उत्तर से दक्षिण की ओर बीचों बीच आपको एक याद रखना है, ये है हमारी ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा। ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा याद रखना है, और ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा को ही जो है आपका मानक समय रेखा जो है वो कहा जाता है। तो ये वाला क्षेत्र क्या कहलाएगा, पूर्वी गोलार्ध। देशांतर रेखाओं में उत्तरी और दक्षिणी तो होगा नहीं, देशांतर रेखाओं में क्या होगा, पूर्वी और क्या होगा, पश्चिमी। और ये वाला हिस्सा क्या कहलाएगा हमारा, पश्चिमी गोलार्ध। तो पूर्वी गोलार्ध में एक दो तीन चार ऐसा करते हुए टोटल एक सौ अस्सी डिग्री जो है वो रेखाएं, देशांतर रेखाएं खींची गई हैं। उसी प्रकार से पश्चिमी गोलार्ध में भी एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखाएं हैं। तो इनकी कुल संख्या कितनी हो जाती है, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ। और डिटेल में इसका भी अध्ययन किया जाता है, परंतु वो अध्ययन किया जाएगा जब अपन विश्व भूगोल पढ़ेंगे या भारतीय भूगोल का जो है आपका अध्ययन करेंगे। तो फिलहाल तो एक परिचय आपने देख लिया अब अपन देखते हैं कि ये जो पृथ्वी है इसमें भारत की स्थिति क्या है, साथ ही साथ जो है आपका छत्तीसगढ़ की स्थिति कैसी है। चलिए इसके लिए अपन अब अध्ययन करेंगे छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति का। और छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति जानने से पहले कर्क रेखा क्या होती है, मकर रेखा क्या होती है, ये भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, अभी अभी हमने समझा कि भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा जो है किसे कहा जाता है। तो एक बार मैं फिर से आपको समझा देता हूँ कि ये बीचों बीच की जो रेखा है, ये बीचों बीच की जो रेखा है, ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा भी आप कह सकते हैं। इसी ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा को ही भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा कहा जाता है। और अभी हमने देखा कि जब एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री करके ऊपर की ओर जाते हैं तो जब आपका साढ़े तेईस डिग्री आता है, तेईस दशमलव पाँच या बोल सकते हो तेईस सही एक बटे दो, तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ऊपर का अक्षांश है तो ये क्या कहलाएगा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। उसी प्रकार से जब हम भूमध्य रेखा से नीचे की ओर जाते हैं दक्षिणी गोलार्ध में, तो दक्षिणी अक्षांश रेखाएं हैं, यहाँ भी हम पहुँच जाते हैं साढ़े तेईस डिग्री। नीचे वाला क्या कहलाएगा, दक्षिणी अक्षांश रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को ही कर्क रेखा कहा जाता है। उसी प्रकार से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा को ही मकर रेखा कहा जाता है। अब ये कर्क रेखा और मकर रेखा क्या है, तो अगर मैं आपको बहुत ही कम शब्दों में या संक्षेप में समझाऊं केवल छत्तीसगढ़ के नॉलेज के लिए, तो आप ये मान सकते हैं कि जैसे ये आपकी पृथ्वी है और पृथ्वी पे जो है सूर्य का प्रकाश जो है वो आपका पड़ता है, तो हम यहाँ पे एक छोटा सा सूर्य का निर्माण कर लेते हैं। जैसे कि ये मान लीजिए आपका सन है, ये सूर्य है। तो सूर्य को एक टार्च की भांति मानिए। जब इस टार्च से रोशनी निकलेगी, इस टार्च से इस प्रकार से प्रकाश निकलेगा, किसी भी टार्च से आप किसी बॉल पे, इसको एक बॉल इमेजिन कर लीजिए कि मान लीजिए ये कोई गेंद है पृथ्वी और बहुत दूरी से जो है सूर्य का प्रकाश आ रहा है, तो आप इतना ज़रूर समझ सकते हैं कि जो प्रकाश की तीव्रता होती है वो बीचों बीच सबसे ज़्यादा होती है। इस बीच में ये जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में प्रकाश की तीव्रता जो है वो सबसे ज़्यादा होगी। जैसे जैसे ये पृथ्वी ऐसा कर्व होते जाएगा, इन छोरों पे प्रकाश की तीव्रता कम होती जाएगी।
ये जो अंतिम छोर हैं, ध्रुवीय छोर हैं, यहाँ पे प्रकाश की तीव्रता जो है कम हो जाती, यहाँ पे ध्रुवों पे प्रकाश की तीव्रता उत्तरी ध्रुव पे भी कम हो जाएगी, दक्षिणी ध्रुव पे भी कम हो जाएगी, इसीलिए वो बहुत ही ठंडे स्थान हैं, क्योंकि वहाँ पे सूर्य की प्रकाश की तीव्रता क्या होती है, बहुत ही कम होती है। ठीक है, और सूर्य का जो आपका प्रकाश है वो पृथ्वी के एक ही तरफ पड़ता है, जैसे इस तरफ पड़ रहा है तो ये वाला हिस्सा क्या होगा, दिन, जबकि इधर वाला जो आपका हिस्सा होगा वो क्या होगा, नाइट। ठीक है, तो पृथ्वी अपने अक्ष पर जो है वो घूम रही है, 24 घंटों में वो अपना जो है एक चक्कर, एक घूर्णन पूरा करती है, इसीलिए वो 12 घंटे का क्या होगा, दिन, और 12 घंटे का क्या होता है आपका रात। ठीक है, वो तो जितने भी कॉन्सेप्ट है वो भूगोल के हैं, फिलहाल अपन मेन मुद्दे पे आते हैं, छत्तीसगढ़ को अपने को आगे बढ़ना है। तो आपको ये याद रखना है कि बीचों बीच में साढ़े तेईस डिग्री ऊपर और साढ़े तेईस डिग्री नीचे के बीच में सूर्य के प्रकाश की तीव्रता जो है वो आपका अधिक रहती है। यहाँ पे इसको जो है सामान्य भाषा में सूर्य का उत्तरायण होना कहा जाता है और सूर्य का दक्षिणायन होना कहा जाता है, अर्थात सूर्य का कर्क रेखा पे चमकना और सूर्य का मकर रेखा पे चमकना। सूर्य अपनी स्थिति नहीं बदल रही है। कर्क रेखा पे चमकना कहने का मतलब एक समय ऐसा रहता है क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पे साढ़े तेईस डिग्री जो है वो झुकी हुई है, जिसके चलते सूर्य के प्रकाश की तीव्रता कर्क रेखा की ओर अधिक रहती है, और एक समय ऐसा आता है सूर्य के प्रकाश की तीव्रता मकर रेखा की ओर अधिक रहती है। मकर रेखा से तीव्रता नीचे नहीं जाती है, मकर रेखा से फिर से वापस लौटता है कर्क रेखा की ओर, कर्क रेखा से फिर से तीव्रता वापस लौटता है मकर रेखा की ओर। तो जब प्रकाश की तीव्रता कर्क रेखा की ओर जाती है, उत्तर की ओर जाती है, तो इसे कहा जाता है सूर्य का उत्तरायण होना। और जब सूर्य के प्रकाश की तीव्रता दक्षिण की ओर जाती है, मकर रेखा की ओर जाती है, तो इसे कहा जाता है सूर्य का दक्षिणायन होना। फिर से बोल दे रहा हूँ, सूर्य की स्थिति नहीं बदलती है, केवल प्रकाश की तीव्रता जो है वो ऊपर नीचे होती है। किन दो रेखाओं के बीच होती है? तो कर्क और मकर रेखाओं के बीच होती है। ठीक है, अब आपको समझना है कि ये जो दो रेखाएं हैं, कर्क रेखा और मकर रेखा, या ये वाला जो आपका बेल्ट है, यहाँ पे उष्णता ज़्यादा रहती है, गर्मी ज़्यादा रहती है, इसीलिए इस कटिबंध को उष्ण कटिबंध भी कहा जाता है। उष्ण कटिबंध क्या होता है, शीतोष्ण कटिबंध क्या होता है, ध्रुवीय कटिबंध क्या होता है, ये सारी चीज़ जो है वो भूगोल का हिस्सा है। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि ये जो रेड कलर में आपको दिखाया गया है, ये स्थान जो है पृथ्वी के बाकी स्थानों की तुलना में गर्म रहता है। जब मान लीजिए सूर्य के प्रकाश की तीव्रता कर्क रेखा की ओर जाती है तो ये वाला जो हिस्सा है ये ज़्यादा गर्म रहेगा अपेक्षा मकर रेखा के। उसी प्रकार से जब प्रकाश की तीव्रता मकर रेखा की ओर जाएगी तो ये मकर रेखा वाला या नीचे का हिस्सा ज़्यादा गर्म रहेगा अपेक्षाकृत कर्क रेखा या ऊपर वाले हिस्से से। तो इस बीच में जितने भी कंट्री हैं, जितने भी देश हैं, इन्हीं देशों में ऋतुओं में परिवर्तन पाया जाता है, क्योंकि कभी ऊपर की ओर तीव्रता ज़्यादा रहती है, कभी नीचे की ओर तीव्रता ज़्यादा रहती है। तो इसमें ठंड, ठंडी ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, मानसून का जो आपका दौर चलता है, वर्षा ऋतु, ये इन्हीं बेल्ट के बीच में जो है चलता है। इससे ऊपर के जो देश हैं, ये वाले क्षेत्र के जितने भी देश हैं, यहाँ एक ही ऋतु पाई जाती है, शीत ऋतु, जैसे रसिया वगैरह हो गया। सेम इधर नीचे के जो देश हैं वहाँ भी एक ही ऋतु पाई जाएगी, शीत ऋतु, क्योंकि ये नीचे वाला क्षेत्र और ऊपर वाले क्षेत्र में प्रकाश की क्या कम है, तीव्रता कम है। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट जो है वो समझ में आ गया होगा बहुत ही आसान शब्दों में। तो अगर हम इसमें भारत की स्थिति अगर हम देखें तो भारत जो है वो लगभग यहाँ पे स्थित है। ये एक चौकोन, चूँकि भारत लगभग चौकोन जैसा है तो भारत को मैं चौकोन बना दे रहा हूँ। ये मान लीजिए भारत की स्थिति है, थोड़ा इसको अपन जूम करके देख लेते हैं। ये है आपका भारत, ठीक है। अब आप देख पा रहे होगे कि भारत के बीचों बीच से कौन सी रेखा गुजर रही है, कर्क रेखा। भारत के बीचों बीच से कौन सी रेखा गुजर रही है, कर्क रेखा। मैं कर्क रेखा को ब्लू कलर में हाईलाइट कर दे रहा हूँ। ये देखिए, ये कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से गुजर रही है, या बोल सकते हो आप साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, इसी को क्या कहा जाता है, कर्क रेखा, ठीक है। ये भारत के बीचों बीच से गुजरती है। भारतीय भूगोल में हम ये भी देखते हैं कि किन किन राज्यों से गुजरती है। अभी तो हम छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं। और यदि इसमें छत्तीसगढ़ की स्थिति देखा जाए तो छत्तीसगढ़ जो है उसको मैं लाल कलर में ही इंडिकेट कर देता हूँ। छत्तीसगढ़ की स्थिति कुछ ऐसी है, ये मान लीजिए ये छत्तीसगढ़ है, मतलब छत्तीसगढ़ के जो ऊपर के तीन जिले हैं वहाँ से कौन सी रेखा गुजरती है, कर्क रेखा। अभी मैं आगे बताऊंगा उसको। तो भारत की जो आपकी स्थिति है, आप देख पा रहे होगे कि ये जो स्थिति है वो उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। ये ज़ीरो डिग्री जो है वो आपका अक्षांश रेखा है, ऊपर वाला गोलार्ध क्या कहलाता है, उत्तरी गोलार्ध। तो भारत किस गोलार्ध में स्थित है, उत्तरी गोलार्ध में। अर्थात भारत में जितनी भी आपकी अक्षांश रेखाएं गुजरेंगी, कहीं से भी गुजरेंगी, वो सारी की जो सारी अक्षांश रेखाएं हैं वो कौन सी अक्षांश रेखा होगी, उत्तरी अक्षांश रेखा। ऐसा नहीं होगा कि भारत के दक्षिण से दक्षिणी अक्षांश रेखा गुजरेगी, भारत के उत्तर से उत्तरी अक्षांश रेखा गुजरेगी। कई लोगों को इसमें कन्फ्यूज़न होता है। भारत से गुजरने वाली प्रत्येक अक्षांश रेखा कौन सी अक्षांश रेखा है, उत्तरी अक्षांश रेखा है, क्योंकि भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। चाहे वो कन्याकुमारी से गुजरने वाली अक्षांश रेखा हो भारत के सबसे निम्नतम बिंदु से, चाहे वो सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल से गुजरने वाली अक्षांश रेखा हो, सभी कौन सी अक्षांश रेखाएं होंगी, उत्तरी अक्षांश रेखा। छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति के बारे में क्वेश्चन आता है बेटा, तो अगर आपको कहीं पर भी दक्षिणी अक्षांश शब्द मिल गया वो पूर्णतः गलत है। अक्षांश वर्ड आया तो आपके भारत के लिए और भारत समेत छत्तीसगढ़ के लिए केवल उत्तरी अक्षांश वर्ड ही यूज होगा, क्योंकि यहाँ से कौन सी रेखाएं गुजरती हैं, उत्तरी अक्षांश रेखा।
अब अगर हम इसको पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध में बांटें तो बीचों बीच से अगर हम जीरो डिग्री, ये देखो देशांतर रेखा खींच देते हैं इस प्रकार से, ये बीचों बीच से पृथ्वी बढ़ गई, तो ये वाला हिस्सा कौन सा हिस्सा है? पूर्वी हिस्सा। अर्थात इस क्षेत्र में जितनी भी देशांतर रेखा गुजरेंगी वो कौन सी देशांतर रेखा गुजरेंगी? पूर्वी देशांतर। मतलब भारत में इस प्रकार से ऊपर से नीचे की ओर जितनी देशांतर रेखा गुजरेगी वो सभी देशांतर रेखा क्या होगी? पूर्वी देशांतर। ऐसा नहीं होगा कि ये गुजरात तरफ से पश्चिमी देशांतर रेखा गुजरेगा और ये अरुणाचल प्रदेश असम तरफ जो है वो पूर्वी देशांतर रेखा गुजरेगा। भारत का कोई भी हिस्सा हो वहाँ पे सारा जितना भी देशांतर रेखा गुजरेगा वो कौन सा देशांतर होगा? पूर्वी देशांतर, क्योंकि भारत पूर्वी गोलार्ध में या पृथ्वी के पूर्वी हिस्से में स्थित है। तो आप एक चीज़ दिमाग में अच्छे से बिठा लीजिए कि अगर एग्ज़ाम में गलती से पश्चिमी देशांतर लिखा हुआ है मतलब ऑप्शन में, तो वो गलत है, पश्चिमी देशांतर शब्द यूज़ ही नहीं होगा। सभी देशांतर रेखाएं कौन सी होंगी? पूर्वी देशांतर। उसी प्रकार से सभी अक्षांश रेखाएं क्या होंगी? उत्तरी अक्षांश। तो हम इस चीज़ से ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि भारत जो है वो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। भारत पृथ्वी के किस गोलार्ध में स्थित है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध। कैसे उत्तर पूर्वी गोलार्ध? ठीक है, अगर हम देखें तो उत्तर है ये वाला क्षेत्र, ठीक है, और साथ ही साथ क्या है आपका पूर्वी, तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, इसीलिए यहाँ पे गुजरेंगी केवल और केवल उत्तरी अक्षांश रेखाएं और केवल और केवल पूर्वी देशांतर रेखाएं। यदि दक्षिणी देशांतर सॉरी दक्षिणी अक्षांश लिखा है तो वो गलत होगा, यदि पश्चिमी देशांतर लिखा है तब भी वो गलत होगा। ठीक है, अगर आपको थोड़ा समझने में दिक्कत हो रहा हो, यदि आप नए छात्र हैं तो आप वीडियो जो है वो पीछे करके देख लेंगे। मैं आगे बढ़ता हूँ, इस क्लास में बहुत सारी चीज़ें और बतानी है। अब अपन देखते हैं छत्तीसगढ़ की आपका भौगोलिक विस्तार। ठीक है, आपने कई सारे एग्ज़ाम अगर दिए होंगे या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे तो आपको एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि भारत का भौगोलिक विस्तार क्या है। आपने भारत का भौगोलिक विस्तार सुना होगा कि आठ अंश चार से सैंतीस अंश छः उत्तरी अक्षांश है और आपका अड़सठ सात से संतानवे पच्चीस पूर्वी देशांतर है। उसी प्रकार से आपने छत्तीसगढ़ का सुना होगा कि छत्तीसगढ़ जो है आपका सत्रह छियालीस से चौबीस पाँच उत्तरी अक्षांश और अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर के बीच है। तो ये है क्या, ये आपको समझना है। आप इसको समझने से पहले एक चीज़ अच्छे से समझ चुके हैं कि चाहे भारत हो चाहे छत्तीसगढ़ हो, उसकी स्थिति उत्तरी गोलार्ध में है। ठीक है, और मतलब उस वो केवल उसमें उत्तरी अक्षांश रेखाएं गुजरेंगी और पूर्वी देशांतर रेखा ही गुजरेगा। अब देखिए अपन पृथ्वी पर फिर से भारत की स्थिति की चर्चा करते हैं। तो ये जो आप एक छोटा सा मैप देख पा रहे हो, इस पे आप अपना ध्यान केंद्रित कीजिए।
ये पृथ्वी में आपका भारत की स्थिति है। और पहली वाली जो हमारी स्थिति है ये प्रदर्शित करती है देशांतर रेखाओं को। पहली स्थिति में आपको कौन सी रेखा याद रखनी है? ये देशांतर रेखाओं को प्रदर्शित कर रही है। और ये जो दूसरी स्थिति है ये अक्षांश रेखाओं को प्रदर्शित कर रही है। ठीक है, तो अक्षांश रेखा आप देख सकते हो कि जितनी भी अक्षांश रेखाएं भारत से गुजर रही हैं, ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, ये तो नीचे है। अब देखो, चाहे भारत के नीचे से गुजरे, चाहे भारत के बीचों बीच से गुजरे, चाहे भारत के उत्तर से गुजरे, सारी की सारी रेखा कौन सी अक्षांश रेखा है? उत्तरी अक्षांश रेखा। उसी प्रकार से यदि हम देशांतर की बात करें तो ये देखिए जीरो डिग्री देशांतर रेखा है बीचों बीच ये वाला। अब चाहे भारत के पश्चिम सिरे से गुजरे, चाहे भारत के मध्य से गुजरे, चाहे भारत के पूर्वी सिरे से गुजरे, सारा का सारा जो आपका देशांतर रेखा है वो कौन सा देशांतर रेखा है? पूर्वी देशांतर। अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, मतलब ऑप्शन में अक्षांशीय स्थिति अगर पूछे तो उत्तरी अक्षांशीय आएगा। उसी प्रकार से देशांतरी स्थिति पूछे तो किसका यूज होगा? केवल पूर्वी देशांतर का। लेकिन इसमें और तथ्यों को आपको जानना है। क्या तथ्य जानना है? अगर हम अक्षांश रेखा की बात करें तो अक्षांश रेखा आप जानते हो कि ज़ीरो डिग्री से चालू होती है और वो ऊपर पहुंचती है कहाँ तक? 90 डिग्री तक। ठीक है, अब नीचे की हम बात नहीं करते क्योंकि अपना जो क्षेत्र है भारत वो ऊपर में है। तो जाहिर सी बात है कि जीरो से एक दो तीन करते हुए कोई ना कोई अक्षांश रेखा जो है वो भारत के सबसे निचले बिंदु को टच करती होगी। ठीक है, भारत का सबसे जो निचला बिंदु होगा कन्याकुमारी, इसको कोई रेखा टच करती होगी। उसी प्रकार से ये आगे बढ़ते हुए अक्षांश रेखाएं जो हैं सबसे ऊपरी बिंदु पे, जिसको अपन इंदिरा कॉल कहते हैं जो जम्मू कश्मीर में है, वहाँ पे जाकर के ख़त्म होगी। तो ये बीच जो है यही भारत का क्या कहलाएगा? अक्षांशीय विस्तार। भारत का क्या कहलाएगा? अक्षांशीय विस्तार। ठीक है, यहाँ वाला हम कितना डिग्री पे अक्षांश रेखा है वो अपन काउंट कर लेंगे और ऊपर वाला काउंट कर लेंगे, यही कहलाएगा भारत का अक्षांशीय विस्तार। तो यदि भारत का अक्षांशीय विस्तार देखा जाए तो भारत का अक्षांशीय विस्तार चालू होता है, ये होता है आठ अंश चार मिनट। ठीक है, देखिए इसको ऐसा लिखा जाता है एट आठ अंश चार मिनट। ठीक है, तो आठ अंश से थोड़ा सा ज़्यादा है तो उसको जो है मिनट में अपन काउंट करते हैं, तो ये कहलाता है आठ अंश चार मिनट, एट डिग्री मोटा मोटा मान लीजिए। ठीक है, फिर ऊपर की ओर आप जाते जाएंगे तो फिर ये नौ दस ग्यारह बारह ऐसा करते हुए बढ़ता जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका बीचों बीच कर्क रेखा है तो ये कितना डिग्री आ जाता है आपका, साढ़े तेईस डिग्री आ जाता है। फिर ये आगे बढ़ेगा चौबीस पच्चीस छब्बीस <coughs> ऐसा करते हुए ये ऊपर पहुंचता है सैंतीस डिग्री, और एग्जैक्ट सैंतीस डिग्री नहीं है, सैंतीस डिग्री छः मिनट है। तो ये आठ अंश चार मिनट से दक्षिण से भारत चालू होता है और भारत ख़त्म हो जाता है कितने पे, सैंतीस अंश छः मिनट पे। तो ये कहलाएगा भारत का अक्षांशीय विस्तार। इसको ऊपर से नीचे नहीं पढ़ा जाता, नीचे से ऊपर पढ़ा जाता है, क्योंकि जीरो डिग्री नीचे से चालू होती है और ऊपर कहाँ तक जाती है, नाइन्टी डिग्री। तो भारत चालू हो जाता है कहाँ पे, आठ अंश चार मिनट पे, और ऊपर ख़त्म होता है जम्मू कश्मीर, जिसको अपन इंदिरा कॉल कहते हैं, वहाँ पे ख़त्म हो जाता है किस पे, सैंतीस डिग्री छः मिनट पे। तो ये कहलाएगा भारत का अक्षांशीय विस्तार। आठ अंश चार मिनट से सैंतीस अंश छः मिनट सभी का सभी कौन सा अक्षांश कहलाएगा, उत्तरी अक्षांश। आई बात समझ में? अब बात करते हैं देशांतर रेखाओं की। तो सभी रेखाएं जो हैं वो आपका पूर्वी देशांतर कहलाएंगी। आप देख पा रहे होगे कि देशांतर रेखा जीरो डिग्री से इधर जाती है, टोटल कितना डिग्री तक जाती है, एक सौ अस्सी डिग्री तक। उसी प्रकार से ये जीरो डिग्री से इधर भी जाएगी, इधर भी एक सौ अस्सी डिग्री, टोटल इनकी संख्या कितनी हो जाती है, एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी मिला करके तीन सौ साठ। तो कोई ना कोई रेखा देखो ऐसी है जो भारत के एकदम पश्चिमी बिंदु से टच करती है। इधर से देखो बढ़ते जाएगी, जीरो एक दो करते हुए यहाँ पे जब पहुँचेगा, ठीक है, गुजरात के पास, गुजरात के पास एक जगह है सरक्रिक करके, या उसको गौर माटा या गौर मोती भी कहते हैं, यहाँ ये भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है। फिर यहाँ से ये आगे बढ़ेगा, अब आगे बढ़ते हुए ये जाएगा इधर असम, फिर इधर चला जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है किबूथू, किबूथू जो है ये भारत का सबसे अंतिम पूर्वी बिंदु है। कहने का मतलब एक देशांतर रेखा आपका <clears throat> सबसे पश्चिमी बिंदु को टच करते हुए गुजरती होगी, ये वाली लाइन मान लीजिए। उसी प्रकार से एक देशांतर रेखा भारत के सबसे पूर्वी बिंदु को, जहाँ पे भारत खत्म होता है, उसको टच करते हुए गुजरती होगी। तो ये भारत की क्या हो जाएगी, देशांतरी स्थिति। तो इधर जीरो से चालू हो रहा है तो जीरो एक दो तीन चार करते हुए ऐसा जब बढ़ता है, तो जब भारत को टच करता है जो आपका पूर्वी देशांतर रेखा, उसका जो डिग्री है ये है अड़सठ अंश सात मिनट, या अड़सठ मान सकते हैं मोटा मोटा, ठीक है, मोटा मोटा ही है ना, लेकिन आपको एग्जैक्ट याद रखना है, एग्जैक्ट एग्जाम में पूछता है। अड़सठ अंश सात मिनट से बढ़ते हुए ये जब आपका अंतिम छोर पे पहुंचता है, भारत के अरुणाचल प्रदेश के किबूथू पे पहुंचता है, तो यहाँ पे ये जो देशांतर रेखा है इसका डिग्री है संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। अड़सठ सात से संतानवे पच्चीस, कौन सा देशांतर, सभी का सभी कौन सा देशांतर होगा, पूर्वी देशांतर। तो अगर हम कहें भारत की देशांतरी स्थिति क्या है और भारत की अक्षांशीय स्थिति क्या है, तो अब आप बता सकते हैं कि भारत की जो आपकी अक्षांशीय स्थिति है वो है आठ अंश चार मिनट से सैंतीस अंश छः मिनट, सारा का सारा कौन सा अक्षांश, उत्तरी अक्षांश।
ठीक है। उसी प्रकार अगर हम देशांतरी स्थिति देखें तो देशांतरी स्थिति हो जाएगा अड़सठ अंश सात मिनट से संतानवे अंश पच्चीस मिनट, सारा का सारा कौन सा हो जाएगा, पूर्वी देशांतर। ये थोड़ा आपको रटना पड़ेगा और इसको आपका अगर आप एक साथ पढ़ें तो इसको पढ़ा जाता है आठ अंश चार से सैंतीस अंश छः उत्तरी अक्षांश और अड़सठ सात से संतानवे पच्चीस पूर्वी देशांतर। ये भारत की भौगोलिक स्थिति है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है और भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है, समझ गए आप, ठीक है। लेकिन अपने को क्या पढ़ना है, छत्तीसगढ़। ये केवल मैं आपको समझाने के लिए बता रहा था, इसको तो अपन विस्तार में भारतीय भूगोल में पढ़ेंगे और भी, लेकिन अभी अपन छत्तीसगढ़ पे फोकस करते हैं। अब आ जाते हैं हम छत्तीसगढ़ पे। ये मैप आपको एक बार और फिर से मैं दिखा देता हूँ। आप इस मैप में देखो, देख पा रहे होगे, ये भारत को देख लीजिए थोड़ा सा कि भारत का सबसे निचला वाला बिंदु देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आठ अंश चार मिनट और ये जाता है कहाँ तक, सैंतीस अंश छः मिनट। दोनों का दोनों कौन सा अक्षांश है, उत्तरी अक्षांश। उसी प्रकार से पूर्व पश्चिम को अगर हम देखें, पूर्व पश्चिम आप देख पा रहे होंगे कि ये अड़सठ सात से चालू होता है पूर्वी देशांतर और ये जाता है संतानवे पच्चीस। यहीं पे मैं थोड़ा सा और जानकारी आपको बता देता हूँ कि जो सबसे आपका आ, आ, सीमा है, ये वाला जो सीमा है गुजरात के पास, ठीक है, ये जहाँ पे अड़सठ सात गुजरता है, ये है आपका सरक्रिक नाम का स्थान है, या इसको गौर माटा भी कहा जाता है। सरकिक या गौर माटा जो है आपका कौन सा राज्य आ जाएगा, गुजरात। जी जी लिख दे रहा हूँ मैं। और इधर जो आपका क्षेत्र दिखाई दे रहा है संतानवे अंश पच्चीस पे, ये है किबूथू। और किबूथू किस राज्य में है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में आता है, ठीक है। ऊपर अगर हम देखें जहाँ पे सैंतीस अंश छः मिनट उत्तरी अक्षांश गुजरता है, ये बिंदु है इंदिरा कॉल। ये भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कहलाता है, हालांकि अभी ये पाकिस्तान के साथ विवादित है, ठीक है। और सबसे दक्षिणतम बिंदु की अगर हम बात करें, आठ अंश चार मिनट जहाँ पे है, ये कहलाता है कैप कामोरिन, या इसको कन्याकुमारी के नाम से भी जाना जाता है। ये भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है, नहीं तो जो निकोबार द्वीप समूह है वो और नीचे है, लेकिन अभी अपन बात कर रहे हैं मुख्य भूमि की। अब हम भारत के भीतर देखो छत्तीसगढ़ में आ जाते हैं। भारत के भीतर आपको दिखाई दे रहा है छत्तीसगढ़। एक बार मैं छत्तीसगढ़ को आपको हाईलाइट कर देता हूँ। तो जाहिर सी बात है, अगर भारत से अक्षांश और देशांतर रेखाएं गुजर रही हैं तो छत्तीसगढ़ से भी अक्षांश और देशांतर रेखाएं जो हैं वो आपकी गुजर रही होंगी, ठीक है। अर्थात कोई ना कोई अक्षांश रेखा छत्तीसगढ़ के इस सबसे निचले बिंदु को टच करती होगी, उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ के इस सबसे ऊपरी बिंदु को टच करती होगी। सेम कोई ना कोई देशांतर रेखा छत्तीसगढ़ के इस पश्चिमी बिंदु को भी टच करती होगी और छत्तीसगढ़ के इस पूर्वी बिंदु को भी टच करती होगी। अर्थात छत्तीसगढ़ का भी एक अक्षांशीय विस्तार होगा और छत्तीसगढ़ का भी एक देशांतरीय विस्तार होगा। ठीक है, इसको मैं एक दूसरे मैप के माध्यम से आपको समझाने का जो है वो आपका प्रयास करता हूँ। इस दूसरे नक्शे के माध्यम से हम छत्तीसगढ़ के भौगोलिक स्थिति जानने का प्रयास करते हैं। अर्थात एक रेखा, एक अक्षांश रेखा जो सबसे नीचे से टच करते हुए गुजरती होगी, एक अक्षांश रेखा जो सबसे ऊपर को टच करती हुई गुजरती होगी, उसी प्रकार से एक देशांतर रेखा होगी जो इस प्रकार से सबसे पश्चिमी बिंदु को टच करते हुए गुजरती होगी और एक देशांतर रेखा जो पूर्वी बिंदु को स्पर्श करते हुए गुजरती होगी। तो ये छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार हो जाएगा। ठीक है, चाहे इसकी बात करें तो ये क्या कहलाएगा, उत्तरी अक्षांश है। ऊपर वाला भी कौन सा अक्षांश है, उत्तरी अक्षांश, चाहे ऊपर का हो चाहे नीचे का हो। उसी प्रकार से चाहे पश्चिम का हो चाहे पूर्व का हो, ये देशांतर क्या कहलाएगा, पूर्वी देशांतर, और ये वाला भी देशांतर क्या कहलाएगा, पूर्वी देशांतर। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कितने कितने डिग्री पे है। तो सबसे नीचे वाला जो आपका अक्षांश है वो चालू होता है सत्रह अंश छियालीस मिनट से ऊपर जाता है चौबीस अंश पाँच मिनट। ये थोड़ी रटने वाली चीज़ें हैं, याद रखना पड़ेगा। सत्रह छियालीस से चौबीस पाँच उत्तरी अक्षांश, ये छत्तीसगढ़ की अक्षांशीय स्थिति हो गई। अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ की देशांतरी स्थिति, तो ये इधर से इधर जाएगा। ठीक है, हम इधर से इधर बढ़ते हैं। तो अगर हम देखें तो जो देशांतरी स्थिति है ये यहाँ पे चालू होता है अस्सी अंश पंद्रह मिनट से जाता है चौरासी अंश पच्चीस मिनट। तो ये क्या कहलाएगा, अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर। ठीक है, तो एक बार मैं आपको इसको लिख के समझा समझा देता हूँ। अगर हम देखें छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय विस्तार, ये एग्जाम में कई बार पूछा है, छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय विस्तार कहलाएगा सत्रह छियालीस से चौबीस पाँच उत्तरी अक्षांश। ठीक है, उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ का देशांतरीय विस्तार कहलाएगा अस्सी पंद्रह से अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर। किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके नीचे जो है वो मेरे को पूछ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ये का पूरा का पूरा क्या हो गया इनका अक्षांशीय विस्तार या और देशांतरीय विस्तार। आप देखना, एक चीज़ ध्यान रखना, शुरू से इस क्लास में बोलते आ रहा हूँ मैं कि कभी भी दक्षिणी अक्षांश वर्ड यूज़ नहीं होगा। ऐसा नहीं कि ऊपर वाले को आप उत्तरी अक्षांश बोलोगे, नीचे वाले को दक्षिणी अक्षांश बोलोगे। पहले ही मैं क्लियर कर चुका हूँ कि भारत सहित छत्तीसगढ़ में जितनी भी अक्षांश रेखाएं सभी उत्तरी अक्षांश है। उसी प्रकार इसको ना ही आप पश्चिमी देशांतर और इसको पूर्वी देशांतर नहीं बोलना है, सारी की सारी देशांतर रेखाएं पूर्वी देशांतर रेखा ही है। और जो ये डेटा है ये तो बेटा थोड़ा सा आपको बार बार रिविज़न करके इसको रटना पड़ेगा, ठीक है। तो आप अगर हम देखें तो जैसे हमने भारत का उत्तरतम बिंदु देखा था इंदिरा कॉल, दक्षिणतम बिंदु क्या था हमारा कैप कामोरिन कन्याकुमारी, पश्चिमी बिंदु मैंने बताया आपको सरक्रिक या गौरमाटा जो कि गुजरात में है, और पूर्वी बिंदु बताया मैंने आपको किबुथू जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ के भी हम उत्तरी, दक्षिणी, पश्चिमी, पूर्वी बिंदु देख लेते हैं। अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ के सबसे उत्तरी बिंदु का, तो ये जिला कौन सा पड़ता है? ये जिला है बलरामपुर। कौन सा जिला सबसे उत्तरी जिला है? बलरामपुर जिला, ठीक है। उसी प्रकार से सबसे दक्षिणी जो जिला है वो आपको याद रखना है सुकमा। सबसे दक्षिणतम जिला कौन सा है? सुकमा। पश्चिम क्षेत्र में जो आपका जिला है वो है बीजापुर। भूल से कई लोग राजनांदगांव वगैरह मार देते हैं, कोरिया वगैरह मार देते हैं, गलत है। जो सबसे इधर पश्चिम की ओर निकला हुआ है वो क्या है? बीजापुर। उसी प्रकार से आप देख सकते हो जो सबसे पूर्व की ओर निकला हुआ है ये जिला कौन सा है? जसपुर। अर्थात आप क्या समझ गए कि सबसे उत्तरी जिला क्या है? बलरामपुर। सबसे दक्षिणी जिला क्या है? सुकमा। सबसे पश्चिमी जिला है बीजापुर और सबसे पूर्वी जिला क्या है आपका? जसपुर। अब अपन बात कर लेते हैं डिस्टेंस का। ये सबसे उत्तरी छोर से लेकर के सबसे दक्षिणी छोर, या बोल सकते हो सत्रह छियालीस से चौबीस पाँच के बीच की दूरी कितनी है। तो ये छत्तीसगढ़ की जो ये बीच की उत्तर से दक्षिण की जो आपकी लंबाई है, उत्तर से दक्षिण की लंबाई है लगभग 700 किलोमीटर। कितना है? 700 किलोमीटर। सेम जो पूर्व से पश्चिम की लंबाई अपन देखें तो पूर्व से पश्चिम की जो लंबाई है वो है 435 किलोमीटर। इन दोनों फैक्ट को भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 700 और पूर्व से पश्चिम कितना है? 435। मैं एक बार फिर से लिख दे रहा हूँ अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा हो। उत्तर से दक्षिण की लंबाई है आपका 700 किलोमीटर, पूर्व से पश्चिम की लंबाई है 435 किलोमीटर।
आई बात समझ में? ठीक है, तो ये चीज़ को भी आप याद रखोगे। तो एक बार जितने भी आपके फैक्ट हैं उनको मैंने पॉइंट के रूप में जो है बना के रखा हुआ है आपके सामने, उनको फिर से लिख देता हूँ। अक्षांशीय विस्तार जो है आपको बता दिया गया है, अभी मैंने बताया कि अक्षांशीय विस्तार जो है अगर वो देखें तो अक्षांशीय विस्तार है सत्रह छियालीस से चौबीस पाँच उत्तरी अक्षांश। उसी प्रकार से देशांतरी विस्तार है अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर। सीमांत जिले मैंने बताया, उत्तरी जो सीमांत जिला है वो कौन सा जिला है? बलरामपुर। दक्षिणी सीमांत जिला याद रखना है सुकमा। पूर्वी सीमांत जिला है आपका जशपुर। पश्चिमी सीमांत जिला है बीजापुर। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 700 किलोमीटर। पूर्व से पश्चिम की जो लंबाई है वो कितनी है? 435 किलोमीटर। ये सारा का सारा पीडीएफ आप केवल और केवल प्राप्त कर पाओगे हमारे टेलीग्राम चैनल से। यदि अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं हमारे, तो पहले तो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो आप, और नीचे हमारे चैनल का जो है वो आपका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाकर के क्लिक करके हमारे चैनल से आप जुड़ सकते हैं। ऑलरेडी जो है वो 6000 से अधिक लोग जो है वो जुड़ चुके हैं। देख पा रहे हैं कि लगभग चौवालीस मिनट पैंतालीस मिनट की क्लास हो चुकी है। ठीक है, तो ये सारी जानकारी जो है वर्तमान में आपको एक प्रारंभिक परिचय के रूप में याद रखनी है छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति के बारे में। कल की क्लास में अपन क्या पढ़ेंगे, अगली जो क्लास होगी उसमें हम छत्तीसगढ़ के संभागों के बारे में पढ़ेंगे। छत्तीसगढ़ के संभाग के साथ साथ छत्तीसगढ़ के जो 28 ज़िले हैं, पहले 27 थे, अब कितने हो गए 28 ज़िले, उन ज़िलों की स्थिति, मैप निर्माण करना मैं आपको सिखाऊंगा। ठीक है, ज़िलों का निर्माण कब कब हुआ तिथि के साथ हम देखेंगे, ज़िलों की वास्तविक स्थिति के बारे में अध्ययन करेंगे। तो बहुत ही आपका महत्वपूर्ण चीज़ें जो हैं वो कल के क्लास में पढ़ाई जानी है। तो ठीक है, आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि आपको ये पूरा का पूरा पढ़ाया हुआ चीज़ का पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको बता चुका कि आप टेलीग्राम से वो प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करके नीचे दिए गए लिंक पे आप क्लिक कर लीजिए। यदि आप अभी तक व्हाट्सअप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाइए। नंबर भी नीचे इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो धन्यवाद आज के लिए, मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद, thank you.